नमस्कार दोस्तों, IndianMoney.com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है Fayaz. एग्रीकल्चर हमारे देश के उन चुनिंदा सेक्टर्स में से एक है जहां पर बहुत सारे आपको टैक्स बेनिफिट्स मिलते हैं, लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे किसान बहुत ज्यादा स्ट्रगल करते हैं जब बात आती है एग्रीकल्चर लोन्स मिलने की। इसीलिए आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सात ऐसे बड़े बैंक जो देते हैं आपको ना सिर्फ बड़ी आसानी से लोन, बल्कि वो बहुत सारे अलग-अलग सुविधाओं के लिए भी आपको लोन प्रोवाइड करते हैं। तो चलिए एक एक करके देखते हैं उन सातों बैंक्स के नाम और बिना किसी देरी के सीधा पॉइंट पर आते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एसबीआई की, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, भारत का सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर बैंक। यहां पर आपको सबसे पहले ये नाम उभर कर आता है क्योंकि ये नाम आपको देता है बहुत सारे अमेजिंग एग्रीकल्चर लोन्स। आपको यहां पर Kisan Credit Card की सुविधा मिलती है। इसके अलावा अगर आप किसी भी तरह का सेटअप वगैरह बनाना चाहते हैं, किसी भी तरह की चीजें खरीदना चाहते हैं, अगर मान लीजिए आप पॉलिनेशन में है, अगर आप मान लीजिए किसी भी तरह का सैपलिंग लेना चाहते हैं या फिर ट्रैक्टर वगैरह इत्यादि जितनी भी चीजें होती हैं जो आप खरीदना चाहते हैं अपने एग्रीकल्चर बिजनेस को बड़ा करने के लिए, उस हर एक बिजनेस के हर एक रिक्वायरमेंट के लिए आपको एसबीआई बहुत ही आसानी से लोन प्रोवाइड करती है। इतना ही नहीं, अगर आपको गोल्ड प्लेज करके भी लोन लेना चाहते हैं आप, अगर आपके पास कुछ और बड़ी चीज नहीं है गिरवी रखने के लिए, तो आप अपने घर का गोल्ड रख के भी यहां पर आसानी से लोन ले सकते हैं। अगला आता है इलाहाबाद बैंक। इलाहाबाद बैंक भी देश के कुछ चुनिंदा पुराने बैंकों में से एक है। इलाहाबाद बैंक में बेसिकली आपको तीन तरह के लोन मिलते हैं। आपको अक्षय कृषि नाम का एक लोन मिलता है जो कि आपकी जितनी भी कृषि रिलेटेड जितनी भी रिक्वायरमेंट होती है, बीज खरीदना, सैपलिंग खरीदना, आपको अगर किसी भी तरह की एक्सपर्टीज चाहिए आपको उसके लिए लोन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको पोटैटो कल्टीवेशन नाम का भी एक लोन मिलता है जिसके तहत आपको अगर स्पेशल तरह के कुछ बीज उगाने हैं, जैसे कि आलू की खेती करनी है, तो उसके लिए आपको डेफिनेटली अलग रिक्वायरमेंट होती है पूरी ही वो, तो उसके लिए भी आपको लोन मिल जाएगा। और अगर आपको ट्रैक्टर खरीदना है, टिलर खरीदना है, अगर आपको अपने खेती बाड़ी के बिजनेस को थोड़ा सा अपग्रेड करना है, बैलगाड़ी से हटकर अगर आप ट्रैक्टर खरीदना चाहते हैं, थोड़ा बहुत मैकेनाइजेशन लाना चाहते हैं अपने खेती के एक्सपीरियंस में, तो आपको यहां पर उसके लिए भी बड़ी आसानी से और आराम से लोन मिल जाएगा। अगला होता है Punjab national bank. Punjab national bank जैसे कि पंजाब बेस्ड बैंक है ये, लेकिन ये पूरे देश में इसके ब्रांचेस मौजूद है। यहां पर अगर आपको किसी भी तरह का फार्म हाउस कंस्ट्रक्शन करना है या फिर आपको किसी भी तरह का अलग मैकेनाइजेशन करना है, पॉलिनाइजेशन करना है, अगर आप डेयरी फार्मिंग वगैरह में है, एनिमल हस्बेंड्री में है, लाइव स्टॉक वगैरह में है, किसी भी तरह के ऐसे बिजनेस में है आप खेती बाड़ी के जहां पर आपको बहुत लार्ज स्केल में रिक्वायरमेंट है, बहुत ही लार्ज स्केल में आपको प्रोडक्शन की यहाँ पर जरूरत पड़ती है, तो उसके लिए ऑब्वियसली आपको बहुत ज्यादा कैपिटल अमाउंट चाहिए होता है। तो उस हर एक रिक्वायरमेंट के लिए आपके हिसाब से आपको एक अच्छा सा लोन वो बड़ी आसानी से कम से कम पेपर वर्क के साथ प्रोवाइड करती है। अब बात करते हैं आईसीआईसीआई बैंक की। आईसीआईसीआई बैंक में आपको दो तरह के लोन मिलते हैं, रिटेल एग्री लोन जो कि एक शॉर्ट टर्म लोन है और एग्री टर्म लोन जो कि एक लॉन्ग टर्म लोन है। तो बेसिकली जो शॉर्ट टर्म लोन है उसमें आपकी जितने भी डे टू डे रिक्वायरमेंट्स होती हैं, डे टू डे की चीजें खरीदनी होती है, जैसे कि खाद खरीदना हो गया, किसी भी तरह की दवाई वगैरह लाने के लिए, छिड़काव करने के लिए आपकी खेती पर, या फिर आपको किसी भी तरह की छोटी मोटी मशीनरी लानी है, या फिर मान लीजिए आपको बीज बोने के लिए खेत को थोड़ी खुदाई करनी है, मजदूरों के जितने भी पेमेंट्स वगैरह होते हैं, इन सारी रिक्वायरमेंट्स के लिए आप जो शॉर्ट टर्म लोन है उसका सहारा ले सकते हैं। और जितनी भी आपकी लॉन्ग टर्म लोन की रिक्वायरमेंट्स है, मान लीजिए आपको वेयर हाउस सेटअप करना है, मान लीजिए आपको किसी भी तरह के ऐसी आने वाले वक्त के लिए आपको मान लीजिए वाटर जो चीज़ें होती हैं आपके खेत में पानी वगैरह की ट्रांसफ़र करने की, अलग अलग जो वाटर की छिड़काव की सुविधाएं होती हैं, उन सारी चीज़ों का सेटअप बनाने के लिए भी आपको जो भी लोन की रिक्वायरमेंट होती है वहां पर आपको आईसीआईसीआई बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम से कम शर्तों के साथ आपको सारे लोन्स अप्रूव करके देती है। बात करते हैं अब एक्सिस बैंक की। एक्सिस बैंक का नाम आपने काफी ज्यादा सुना होगा। एक्सिस बैंक बेसिकली आपको अगर फिश फार्मिंग में अगर आप है, अगर आप पॉलिनेशन में है, लाइव स्टॉक फार्मिंग में है, किसी भी तरह के ऐसे फार्मिंग में है जहां पर मान लीजिए आपको एक्सपोर्ट वगैरह की जरूरत है, तो एमएसएमई टाइप के लोन आपको आसान से मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आपको गोल्ड लोन चाहिए, अगर आपको किसी भी तरह के ऐसे लोन चाहिए जहां पर आपको मान लीजिए आप अपने प्रोडक्ट को खुद ही उगाकर खुद ही बनाकर बेच रहे हैं, मान लीजिए जैसे कि होता है कॉफी प्लांटेशन, कॉफी प्लांटेशन में अपनी कॉफी को खुद ही बना रहे हैं और उसके फिर पाउडर वगैरह बनाकर आप अगर उसको as a product, final finish product बेच रहे हैं, तो उस तरह के पूरे सेटअप को भी आपको बहुत ही आसानी से वो स्पॉन्सर करेगी, आपको फंडिंग देगी और काफी अच्छे से काफी हद तक आपको हेल्प करेगी Axis bank. HDFC bank basically आपको यहाँ पर तीन तरह की चीजों से सपोर्ट कर सकती है। वो आपको किसान क्रेडिट कार्ड से सपोर्ट कर सकती है। अगर आपको किसी भी तरह का वेयर हाउस सेटअप करना है, मान लीजिए आप सब्जी वगैरह का एक्सपोर्ट करते हैं तो डेफिनेटली आपको इसके लिए कोल्ड स्टोरेज वगैरह बनाने की जरूरत पड़ सकती है। तो ऐसे में आपको HDFC बैंक का आप रुख कर सकते हैं, क्योंकि HDFC बैंक आपको इस तरह का सेटअप बनाने के लिए, इस तरह का ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा के लिए आपको काफी हद तक सपोर्ट करेगी और आपके काफी सारे एग्रीकल्चर के जितने भी रिक्वायरमेंट्स होते हैं उसमें भी आपका साथ निभाएगी। अब बात करते हैं आखिरी और सबसे जरूरी बैंक की, वो है बैंक ऑफ बड़ौदा का bank. Basically bank of Baroda एक ऐसा बैंक है जो अगर आपका लार्ज स्केल रिक्वायरमेंट है, मान लीजिए आप एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स बनाकर बेचते हैं, वो मान लीजिए किसी भी तरह के मसाले बनाना हो गया हो, किसी भी तरह के ऐसे फिनिश्ड प्रोडक्ट बनाना हो जहां पर आपका लार्ज स्केल रिक्वायरमेंट है, आपको अगर अपनी फैक्ट्री बनानी है, अगर आपको अपने खेत बड़े बड़े खरीदने हैं, अगर आपको पॉलिनेशन का सेटअप करना है, मान लीजिए अगर आप किसी भी तरह के फ्लावर के उगाने के बिजनेस में है जहां पर आपको एक अच्छा खासा पॉलिनेशन का सेटअप में ही चार पांच लाख रुपए लग जाता है अगर आप एक दो एकड़ की खेती भी करते हैं तो तो इस तरह के रिक्वायरमेंट के लिए आप बैंक ऑफ बड़ौदा का रुख कर सकते हैं। वो आपके हर एक बड़े रिक्वायरमेंट के लिए आपके हिसाब से, आपके जरूरत के हिसाब से आपको एक अच्छा सा कस्टमाइज्ड लोन बनाकर देती है और आपके सारे पेपर वर्क में भी आपका साथ देती है। खेतीबाड़ी एक ऐसा सेक्टर है जिसको हमेशा से लोग निचली नजरों से देखते हैं, लेकिन खेतीबाड़ी कर कर लोग करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। इसका सबूत आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ffreedom App पर। वहां पर हमने बहुत सारे ऐसे कोर्सेज बनाए हैं, जैसे कि एक एकड़ खेती से एक लाख रुपए कमाने का कोर्स है, हनी बी फार्मिंग से लाखों करोड़ों रुपए कमाने का कोर्स है, गांव से कैसे आप ग्लोबल बिजनेस खड़ा कर सकते हैं उसके ऊपर भी एक कोर्स है। तो अगर आपने अब तक डाउनलोड नहीं किया फाइनेंशियल ffreedom App तो आप प्लीज उसे डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर अगर आपको पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे आने वाले किसी भी अपडेट को मिस ना करें। मेरा नाम है Fayaz और आप देख रहे हैं इंडियन मनी डॉट कॉम।